हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं सनी चाहर, आप देख रहे हो मेरा चैनल MotoDocker. सो फ्रेंड, इस वाले वीडियो में हम लेके आए comparison हमारे grand vitara और Toyota Hyryder का। बिल्कुल डिटेल में एक एक चीज़ हमने कवर करी है। तो यार स्टार्ट करते बिना देरी के। जैसे कि यार आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हो, Toyota Hyryder के अंदर आपका जो माइल्ड हाइब्रिड है उसका नाम है नियो ड्राइव, लेकिन जो स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड है उसका नाम है केवल हाइब्रिड। लेकिन Maruti Grand Vitara की बात करूँ तो इसके अंदर आपके दो नाम है। नॉर्मल इंजन का नाम है आपका स्मार्ट हाइब्रिड और जो स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड वाला उसका नाम है इंटेलिजेंट इलेक्ट्रिक हाइब्रिड। तो यार नेमिंग थोड़ी डिफरेंट है यहाँ पे। अब बात कर लेते हैं इनकी पावर और टॉर्क की। वैसे तो यार ये इंजन बिल्कुल सेम है, लेकिन कहीं ना कहीं थोड़े से पावर फिगर मेरे को तो डिफरेंट लगे मैं आपको बता दूँ। grand vitara के अंदर जो पावर आती है वो आती है एक सौ तीन पॉइंट जीरो एस हॉर्स पावर, लेकिन जो Hyryder के अंदर है वो थोड़ी सी कम है, वो है एक सौ एक पॉइंट नौ। ये बिल्कुल नेग्लिजिबल डिफरेंस है। अब बात करें अगर टॉर्क की, तो जो grand vitara है उसके अंदर आपका टॉर्क आता है एक सौ छत्तीस पॉइंट आठ, लेकिन अगर मैं Hyryder की बात करूं तो उसके अंदर आपका निकलता है एक सौ पैंतीस न्यूटन मीटर। तो ये थोड़े से डिफरेंस है, बिल्कुल नाम मात्र है, इनको आप बिल्कुल इग्नोर कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं इनके कुछ और सिमिलरिटीज़ की। तो अगर मैं बात करूं दोनों के दोनों एसयूवी आपकी कर्नाटका वाली प्लांट के अंदर बनने वाली है, वो भी आपका टोयोटा मैन्युफैक्चर करेगा। दोनों के अंदर है ऑलमोस्ट सेम फीचर है, इंटीरियर बिल्कुल सेम है, एक्सटीरियर बिल्कुल सेम है, पर थोड़े से यार मतलब डिफरेंसेज हैं, मतलब उनकी लाइट वगैरह एलईडी डिफरेंट है, थोड़ी आगे की थोड़ी ग्रिल डिफरेंट है, अंदर थोड़ी कलर वगैरह डिफरेंट है, तो ऑलमोस्ट सब कुछ सेम ही है। बाकी आप पिक्चर्स के अंदर चेक कर सकते हो। सो, दोस्तों अब बात कर लेते हैं इनके डायमेंशंस की। तो यार मैं आपको बताऊं ऑलमोस्ट सेम है, मैंने यहाँ पे comparison किया है। थोड़ी सी डायमेंशन आपके Hyryder की बीस एम एम ज़्यादा है, विड्थ दोनों की सेम है, हाइट आपकी दस एम एम grand vitara की ज़्यादा है, फ्यूल टैंक पैंतालीस लीटर का आता है, टर्निंग रेडियस 5.4 है। बाकी अगर माइलेज की बात करें तो मैनुअल के अंदर मिलेगी इक्कीस पॉइंट ग्यारह, ऑटोमेटिक के अंदर बीस पॉइंट अट्ठावन, ऑल ग्रिप या ऑल व्हील ड्राइव के अंदर मिलेगी उन्नीस पॉइंट अड़तीस, और अगर आपको स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड है उसके अंदर मिलेगी करीब के ट्वेंटी सेवन पॉइंट नाइन सेवन, मतलब ट्वेंटी एट के आसपास। तो इसकी फ्यूल एफिशिएंसी सबसे ज़्यादा है। अगर बात करें इनके variants की तो यहाँ पे एक डिफरेंस निकल के आता है, मैं आपको बताऊंगा। लेकिन जो आपका जो नॉर्मल नियो ड्राइव या स्मार्ट हाइब्रिड है उसके अंदर दोनों के अंदर चार वेरिएंट आते हैं। विटारा के अंदर sigma, delta, zeta and alpha. Hyryder के अंदर आपका ई से स्टार्ट होता है, E S G and V. तो दोस्तों अगर मेन डिफरेंस की अगर मैं बात करूं दोनों के अंदर, एक तो ये है कि आपका जो स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड है उसके अंदर grand vitara के अंदर केवल दो वेरिएंट आते हैं, Zeta + और Alpha plus. लेकिन जो Toyota Hyryder है उसके अंदर स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड के अंदर आपको तीन वेरिएंट आते हैं, एस जी एंड we. दूसरी अगर मैं बात करूँ तो हाइट के अंदर दस एम एम grand vitara ज़्यादा है, Hyryder आपकी दस एम एम ज़्यादा बड़ी है। तो ये कुछ मेन डिफरेंस इसके निकल के आए हैं। सो दोस्तों अब कवर करते हैं दोनों के बेस वेरिएंट के डिफरेंस। इधर Sigma के अंदर आपको dual tone black brown interior मिलता है, वहीं अगर मैं Hyryder की बात करूँ तो उसके अंदर आपको टोटल ब्लैक इंटीरियर मिलता है। दोनों के अंदर आपको स्किड प्लेट सिल्वर मिलती है। Sigma के अंदर आपको ब्लैक सीट्स मिलती हैं, उधर आपके ई वेरिएंट के अंदर आपको ब्राउन सीट्स मिलती हैं। सबसे जो मेन डिफरेंस निकल के आया है वो है आपका P M two point five filter, जो कि केवल आपके Hyryder के अंदर आता है। अगर बात करें इसके सेकंड वेरिएंट जिसके अंदर डेल्टा और आपका आता है एस, उसके अंदर सब कुछ सेम है, बस आपका पीछे की साइड में एक आपका लगेज स्ट्रिंग आता है, वो एक एक्स्ट्रा। अब बात करते हैं इसके थर्ड वेरिएंट की, उसके अंदर आपको जो जीटा वेरिएंट है उसके अंदर आपको ऑल व्हील ड्राइव आता है, लेकिन जो Toyota Hyryder है उसके अंदर आपको यार ऑल व्हील ड्राइव नहीं मिलता।
सो, दोस्तों ये कहीं ना कहीं Grand Vitara का पॉजिटिव पॉइंट हो जाता है ओवर Hyryder, क्योंकि इसके अंदर आपको थर्ड वेरिएंट के अंदर ऑल व्हील ड्राइव मिल जाता है, लेकिन Hyryder के अंदर वो आपको मिलेगा फोर्थ वेरिएंट के अंदर। तो यहाँ पे एक प्राइस का डिफरेंस आने वाला है। अब बात कर लेते हैं इसके या टॉप वेरिएंट स्मार्ट हाइब्रिड की। इसके अंदर यार दोनों के अंदर सेम है, Hyryder Grand Vitara के इस वेरिएंट में सब कुछ सेम आता है, तो यहाँ पे कोई भी डिफरेंस नहीं है। आगे बढ़ते हैं, अब स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे आपका जो Grand Vitara है उसके अंदर दो वेरिएंट आएंगे, Zeta + और Alpha plus, लेकिन आपका जो Toyota Hyryder है उसके अंदर आपको तीन आएंगे, S, G and V. सो दोस्तों अब हम क्या करेंगे, हम Zeta + वेरिएंट को कंपेयर करेंगे Hyryder के एस वेरिएंट के साथ में और उसके जी वेरिएंट के साथ में। तो यार सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, देखते हैं दोनों के अंदर क्या क्या डिफरेंस आते हैं। सो फ्रेंड स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो मेन इनकी जो स्किड प्लेट है उनका कलर का डिफरेंट आएगा, एक के अंदर आएगा डार्क ग्रे, दूसरे के अंदर आएगा सिल्वर। इनके अंदर Zeta + के अंदर आपको अलॉय व्हील मिलेंगे, लेकिन जो इधर आपका एस वेरिएंट है उसके अंदर आपको नॉर्मल स्टील व्हील मिलेंगे व्हील कैप के साथ में। Zeta + के अंदर आपको एलईडी के प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिल जाएंगे क्रोम प्लेटिंग के साथ में। उसके अंदर आपके बाई हेलोजन मिलेंगे, लेकिन वो भी क्रोम प्लेटिंग के साथ में। इसके अंदर आपका Zeta + के अंदर आपको ऑल ब्लैक इंटीरियर मिलेगा विद अ गोल्ड लाइनिंग, लेकिन एस वेरिएंट के अंदर आपको जो मिलेगा वो बिल्कुल डुअल टोन का होगा, ब्लैक एंड ब्राउन कलर का। Zeta + के अंदर आपको 9 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है विद आर्काइमी साउंड सिस्टम, दो ट्वीटर आते हैं उसके साथ में। लेकिन जो हमारा एस वेरिएंट है इसके अंदर आपको 4 स्पीकर के साथ में एक 7 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है, जो कि आपका स्मार्ट प्ले प्रो आता है। अगर मैं बात करूँ एयरबैग की, तो आपका जो Zeta + है वो उसके अंदर आपको 6 एयरबैग मिलते हैं, एस प्लस के अंदर आपको 2 एयरबैग मिलते हैं। तो यार काफ़ी सारे फीचर्स वगैरह कम है अगर इन दोनों को कंपेयर करते हैं यहाँ पे। आगे बढ़ते हैं, मैं आपको कुछ और पॉइंट क्लियर करता हूँ कि क्या क्या आपके स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड के Base Model के अंदर नहीं आता Hyryder के अंदर, जो Zeta + के अंदर आता है। इसके अंदर आपकी एम्बिएंट लाइटिंग नहीं आती, ग्लो बॉक्स के अंदर लाइटिंग नहीं आती, फ्रंट की जो फुटवेल है उसके अंदर भी लाइटिंग नहीं आती, लगेज लैंप नहीं मिलता आपको, रूफ रेल नहीं मिलती, इसके अंदर आपको पैनारोमिक सनरूफ नहीं मिलती, एचयूडी नहीं मिलता, वायरलेस चार्जर नहीं मिलता, पीछे की साइड में आपको वाइपर और वॉशर नहीं मिलता, फ्रंट इंटरमिटेंट वाइपर भी नहीं मिलता, आपको साइड के अंदर क्रोम बेल्ट गार्निश वाली लाइनिंग भी नहीं मिलती। इसके अंदर आपको जो कैमरा मिलता है वो रिवर्स पार्किंग कैमरा मिलता है, लेकिन इसके अंदर आपको 360 डिग्री कैमरा नहीं मिलता। इसके अंदर आपका जो ORVM है वो मैनुअल फोल्ड है, तो आपका ऑटो भी नहीं मिलता। तो आप मान के चलो ये इतने फीचर जो हैं आपके Zeta + स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड के अंदर आते हैं, लेकिन Toyota Hyryder के बेस के अंदर वो भी स्ट्रॉन्ग वाले के अंदर ये नहीं आते। तो इसका एक मेन जो कहते हैं ना पॉइंट निकल के आया है कि अगर यार आप कम बजट के अंदर स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड का ऑप्शन देख रहे हो तो यार ये वाला जो Toyota Hyryder का एस वेरिएंट है ये आपके लिए, क्योंकि इससे सस्ता यार आपको कहीं नहीं मिलेगा। Zeta + इससे महंगा ही होने वाला है स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड का। अब कंपेयर कर लेते हैं Zeta + वेरिएंट को जी वेरिएंट के साथ में। तो यार ये दोनों एक्चुअल में मैच करते हैं अपनी फीचर्स के अकॉर्डिंग। यहाँ पे यार कुछ भी डिफरेंस नहीं है, थोड़ा सा डिफरेंस है वो भी कलर वाइज है, इनके स्किड प्लेट के अंदर, इनके इंटीरियर के अंदर, बाकी यार सब कुछ सेम है।
तो यार आप मान के चलो कि टोयोटा का जो एस वेरिएंट है स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड का, उसका कंप्यूटर एक्चुअली में grand vitara ने उतारा ही नहीं। तो यार चलो ठीक है जो भी है। अब एक काम करते हैं, सबसे top most variant alpha plus या आप बोल सकते हो we Toyota Hyryder के अंदर मूव करते हैं, देखते हैं उनके अंदर क्या क्या डिफरेंस है। इन दोनों वेरिएंट को अगर कंपेयर करें तो दोनों के अंदर सब कुछ सेम है, बस जो आपकी स्किड प्लेट है एक के अंदर सिल्वर, एक के अंदर आपकी डार्क ग्रे कलर की आती है। बाकी जो सीट्स हैं एक के अंदर आपको ब्लैक लेदराइट सीट मिलेंगी grand vitara के अंदर, लेकिन Hyryder के अंदर आपको मिलने वाली ब्राउन लेदराइट सीट। अब एक काम करते हैं, दोनों की वारंटी को कंपेयर कर लेते हैं। तो अभी grand vitara के लिए अभी भी कोई वारंटी वगैरह इस टाइम पर बताया नहीं गया, कोई रिवील नहीं हुआ है, तो इसका कुछ भी आइडिया है नहीं। लेकिन Hyryder की अगर मैं बात करूँ तो उसके ऊपर आपको तीन साल या एक लाख किलोमीटर की वारंटी मिलने वाली है, जिसको आप एक्सटेंड करा सकते हो यार पाँच साल तक या दो लाख बीस हज़ार किलोमीटर तक। अगर बैटरी की मैं बात करूँ उसके अंदर स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड के अंदर, तो उसके अंदर आपको आठ साल की वारंटी मिलेगी, वो भी एक लाख साठ हज़ार किलोमीटर तक। तो यार मुझे लगता है कहीं ना कहीं ये बैटरी वाला जो पार्ट है ये सेम रहने वाला है, वहाँ पे भी grand vitara के अंदर आपको आठ साल की तो वारंटी मिल जाएगी। तो जैसे ही इनका कुछ अपडेट निकल के आता है मैं आपको बताता हूँ। अब रही बात यार अगर प्राइस की, तो अभी किसी ने इसको रिवील नहीं किया है, लेकिन अगस्त मंथ के अंदर ये उम्मीद है कि सबसे पहले टोयोटा इसका प्राइस रिवील करेगी, उसके बाद में आपके grand vitara के डिफरेंट डिफरेंट वेरिएंट के आपके प्राइस निकल के आएंगे। बुकिंग की अगर बात करूँ तो इनकी बुकिंग वैसे ही स्टार्ट हो चुकी है, आप करा सकते हो। एक के अंदर आपको grand vitara के अंदर आपको ग्यारह हज़ार से बुकिंग हो रही है और जो आपकी Hyryder उसके अंदर पच्चीस हज़ार रुपये से बुकिंग स्टार्ट हो रही है। अगर मैं डिलीवरीज की मैं बात करूँ तो यार सबसे पहले आपकी जो Toyota Hyryder उसकी स्टार्ट होंगी, I think वो स्टार्ट हो जाएगी सितंबर से या मैक्सिमम आपके फेस्टिवल सीजन से स्टार्ट होने वाली है। उसके बाद grand vitara की यार आपकी ये डिलीवरी स्टार्ट हो जाएंगी। सो फ्रेंड इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म कर रहे हैं। I hope आपके सारे के सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे कि आपको grand vitara लेनी है या आपको Hyryder लेनी है। तो यार मैं आपको फिर भी बोलूँगा थोड़ा प्राइस का वेट कर लो, लेकिन अगर आपको स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड में कम बजट के अंदर चाहिए तो I think यार आपके लिए Toyota Hyryder का एस वेरिएंट होने वाला है। तो यार अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो please like this video and subscribe my channel MotoDocker. Thank you so much for watching this. Bye bye and take care.